जै मातादी दोस्तों, World Best Magic में आपका हारदिक स्वागत है, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जै मातादी जरूर लिखें. दोस्तों, आज हम सुनेंगे सावन सुमवार व्रत की कथा जो इस प्रकार है. अमरपुर नगर में एक धनी व्यपारी रहता था. दूर दूर तक उसका व्यपार फैला हुआ था. नगर में उस व्यपारी का सभी लोग मान सब्मान करते थे. इतना सब कुछ होने पर भी वह व्यपारी अंतरमन से बहुत ही दुखी था. क्योंकि उस व्यपारी का कोई भी पुत्र नहीं था। दिन रात उसे एक ही चिन्ता सताती रहती थी कि उसकी मृत्तु के बाद उसके इतने बड़े व्यपार कौन संभालेगा। पार्वती जी ने भगवान सिव से कहा कि हे प्राणात ये व्यपारी आपका सच्चा भगत है। कितने दिनों से ये सोमवार का व्रत और पूजा नियुमित रूप से कर रहा है। भगवान आप इस व्यपारी की मनो कामना अवस्य ही पूर्ण करें। कर्म करते हैं उन्हें वैसा ही फल प्राप्त होता है। इसके बावजूद पार्वती जी नहीं मानी। उन्होंने आग्रे करते हुए कहा नहीं प्राणात। आपको इस व्यपारी की इच्छा पूरी करनी ही पड़ेगी। ये आपका अनन्य भक्त है। प्रति सुमवार आपका विद्वत व्रत रखता है। और पूजा अर्चना के बाद आपको भोग लगा कर एक समय भोजन ग्रहन करता है। आपको इसे पुत्र प्राप्ती का वर्दान देना ही होगा। पारवती का इतना आग्रह देखकर भगवान सिव ने कहा। तुम्हारे आग्रह पर मैं इस व्यपारी को पुत्र प्राप्ती का वर्दान देता हूँ। लेकिन इसका पुत्र 16 वर्स से अधिक जीवित नहीं उसी रात भगवान सिव ने सुप्ण में उस व्यापारी को दर्सन दे कर उसे पुत्र प्राप्ति का वर्दान दिया और उसके पुत्र के 16 वर्ष तक जीवित रहने की बात भी बता दी भगवान के वर्दान से व्यापारी को खुसी तो हुई लेकिन पुत्र की अलपायू की चिंता ने उस खुसी को नस्ट कर दिया व्यापारी पहले की तरह सुमवार का विद्वत प्रत करता रहा कुछ मैने पसचात उसके घर अती सुन्दर पुत्र उत्पन्न हुआ पुत्र जन्म से व्यापारी के घर में खुसियां भर गई बहुत धूमधाम से पुत्र जन्म का समारों मनाया गया व्यापारी को पुत्र जन्म की अधिक खुसी नहीं हुई क्योंकि उसे पुत्र की अलपायू के रहस का पता था ये रहस घर में किसी को नहीं मालूम था विद्वान ब्रामणों ने उस पुत्र का नाम अमर रखा जब अमर बारा वर्सका हुआ तो सिच्छा के लिए उसे वारा नसी भेजने का निश्चय हुआ व्यपारी ने अमर के मामा दीब चंद को बुलवाया और कहा कि अमर को सिच्छा प्राप्त करने के लिए वारा नसी छोड़ाओ अमर अपने मामा के साथ सिच्छा प्राप्त करने के लिए चल दिया रास्ते में जहां भी अमर और दीब चंद्र रात्री विश्राम के लिए ठैरते वही वह यग कराते और ब्रामनों को भोजन कराते थे लंबी यात्रा के बाद अमर और दीब चंद्र एक नगर में पहुँचे उस नगर के राजा की कन्या के विवा की खुसी में पूरे नगर को सजाया गया था निस्चित समय पर बारात आ गई लेकिन वर का पिता अपने बेटे के एक आग के काने होने के कारण बहुत ही चिंतित था उसे इस बात का भैसता रहा था कि राजा को इस बात का पता चलने पर कहीं वैविवा से इंकार ना कर दे इससे उनकी बदनामी होगी वर के पिता ने अमर को देखा तो उसके मस्तिस्क में एक विचार आया उसने सोचा क्यों ना इस लड़के को दूला बना कर राजकुमारी से विवा करा दूँ विवा के बाद इसको धन देकर विदा कर दूँगा और राजकुमारी को अपने नगर में ले आऊँगा अमर को दूले के वस्त्र पहना कर राजकुमारी चंद्रिका से विभा करा दिया गया राजा ने बहुत साधन देकर राजकुमारी को विदा किया अमर जब लोट रहा था तो सच नहीं छुपा सका और उसने राजकुमारी की ओड़नी पर लिख दिया राजकुमारी चन्रिका तुम्हारा विवा तो मेरे साथ हुआ था मैं तो वारण असी में सिच्छा प्राप्त करने जा रहा हूँ अब तुम्हें जिस नव्यूवक की पतनी बनना पड़ेगा वे काना है जब राजकुमारी ने अपनी ओढ़नी पर लिखा हुआ पढ़ा तो उसने काने लड़के के साथ जाने से इनकार कर दिया राजा ने सब बातें जानकर राजकुमारी को महल में ही रख लिया उधर अमर अपने मामा दीपचंद के साथ वारण असी पहुँच गया अमर ने गुरुकुल में पढ़ना सुरू कर दिया जब अमर की आयू सोला वर्स पूरी हुई तो उसने एक यग किया यग समाप्त होने पर ब्रामनों को भोजन कराया और खूब अनवस्रदान किये रात को अमर अपने सयनकच में सो गया सिव के वर्दान के अनुसार सैना वस्था में ही अमर के प्राण पखेरू ओड़ गये सुर्योदे पर मामा अमर को म्रत देख कर रोने पीटने लगा आसपास के लोग भी एक कत्र होकर दुख प्रकट करने लगे मामा के रोने विलाब करने के स्वर समीप से गुजरते हुए भगवान सिव और माता पारवती ने भी सुन लिये पारवती जी ने भगवान से कहा कि हे प्राणात मुझसे इसके रोने के स्वर सहन नहीं हो रहे है आप इस फ्यक्ति के कस्ट अवस ही दूर करें भगवान सिव ने पारवती जी के साथ अद्रस रूप में समीप जाकर अमर को देखा तो पारवती जी से बोले कि हे पारवती ये तो उसी व्यपारी का पुत्र है मैंने इसे 16 वर्स की आयो का वर्दान दिया था इसकी आयो तो पूरी हो गई पारवती जी ने फिर भगवान सिव से निवेदन किया कि हे प्राणनात आप इस लड़के को जीवित करें नहीं तो इसके माता पिता पुत्र की म्रत्तु के कारण रो रो कर अपने प्राणों को त्याग देंगे इस लड़के का पिता तो आपका परमभक्त है वर्सों से सोमवार का ब्रत करते हुए आपको भोग लगा रहा है पारवती जी के आग रह करने पर भगवान सिव ने उस लड़के को जीवित होने का वर्दान दिया और कुछ ही पल में वैजीवित होकर उठ बैठा सिच्छा समाप्त करके अमर अपने मामा के साथ नगर की ओर चल दिया दोनों चलते हुए उसी नगर में पहुँचे जहां अमर का विवाह हुआ था उस नगर में भी अमर ने यग का आयोजन किया समीब से गुजरते हुए नगर के राजा ने यग का आयोजन देखा राजा ने अमर को तुरंत पहचान लिया यग समाप्त होने पर राजा अमर और उसके मामा को महल में ले गया और कुछ दिनों महल में रख कर बहुत सारा धन वस्त दे कर राज कुमारी के साथ विदा कर दिया रास्ते में सुरच्छा के लिए राजा ने बहुत से सैनिकों को भी साथ भेजा दीप चंदने नगर में पहुँचते ही एक दूद को घर भेज कर अपने आगमन की सूचना भेजी अपने बेटे अमर के जीवित वापस लोटने की सूचना से व्यापारी बहुत प्रसन्न हुआ व्यापारी ने अपनी पत्नी के साथ स्वयम को एक कमरे में बंद करके रखा था भूखे प्यासे रहे कर व्यापारी और उसकी पत्नी बेटे की प्रतिक्चा कर रहे थे उन्होंने प्रतिग्या कर रखी थी कि यदि उन्हें अपने बेटे की म्रत्व का समाचार मिला तो वह दोनों अपने प्राण त्याग देंगे व्यापारी अपनी पत्नी और मित्रों के साथ नगर के द्वार पर पहुँचा अपने बेटे के विवा का समाचार सुनकर पुत्र वधू राजकुमारी चंद्रिका को देखकर उसकी खुशी का ठिकाना ना रहा उसी राद भगवान सिम ने व्यपारी के सपन में आकर कहा कि हे स्रेश्टी मैंने तेरे सोमवार के व्रत करने और व्रत कथा सुनने से प्रसन होकर तेरे पुत्र को लंबी आयुप्रदान की है व्यपारी बहुत ही प्रसन हुआ सोमवार का व्रत करने से व्यपारी के घर में खुसिया लौट आई सास्त्रों में लिखा है कि जो भी इस्त्री और पुरुस सोमवार का विदवत व्रत करते और व्रत कथा सुनते हैं उनकी सभी इच्छाईं पूरी होती है तो बोलो संकर भगवान की जय तो दोस्तों ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जै मातादी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवस्थ पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, सेर करें और साथ ही साथ चैनल को सस्क्राइब करें धन्यवाद